पेट में हल्कापन और नीचे की तरफ सबसे ज़्यादा भारीपन। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जब भी बच्चे का सर नीचे जाने की प्रक्रिया होती है प्रेगनेंसी के सेवन, एट और नाइन मंथ के अंदर, तो एक प्रेग्नेंट लेडी कैसा महसूस करती है, किन चीज़ों को वो एक्सपीरियंस करती है, साथ में बच्चे की हलचल कहाँ आती है, अगर बच्चे ने सर नीचे कर लिया है क्या वो नाभि के ऊपर में आती है या नाभि के नीचे में आती है। ये भी बात किया जाएगा कि पेट का आकार जो है वो कैसा दिखता है आपका, क्या वो गोल मटके जैसा दिखता है या फिर अंडाकार शेप में दिखता है। आपके भूख के ऊपर बात की जाएगी कि आपको कितना भूख लग रहा है इस दौरान। ये भी बात किया जाएगा कि जिस हिसाब से वाइट डिस्चार्ज है वो कम आना या ज़्यादा आना क्या होता है ओवरऑल। कंप्लीट जानकारी के लिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। और एक चीज़ और मैं चर्चा करूंगी कि जब भी आपके बच्चे का हेड डाउन प्रोसेस चला जाता है, सर नीचे चला जाता है, उसके कितने दिनों के बाद आपकी नॉर्मल डिलीवरी बहुत आसानी से हो जाती है। सो गाइज वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वेलकम, मेरा नाम है श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए हैं चैनल पे तो लाइक और सब्सक्राइब आप सबसे पहले कर दीजिए। यहाँ पे हम बात करते हैं बच्चे का सर नीचे जाना, ये अलग-अलग समय पे जाता है, लेकिन अगर बात किया जाए कि सबसे कम समय के अंदर कब जाता है, तीस वीक के बाद कभी भी जा सकता है। किसी महिला का तीस पे जाता है, जैसे कि मेरा गया था थर्टी थ्री वीक पे, किसी का चौंतीस वीक पे, किसी का छत्तीस वीक पे और किसी का छत्तीस वीक के बाद जाता है। अब यह है कि बच्चा जो सर एक बार नीचे कर लेता है, क्या वो ऊपर भी करता है वापस से? मेरी एक सब्सक्राइबर ने एक स्वीट से क्वेश्चन को पूछा था। गाइज आप पाँच परसेंट मान सकते हैं कि बच्चा सर को ऊपर भी कर ले, क्योंकि कई बार बच्चों ने किया भी है और अगेन फिर नीचे कर लेते हैं या फिर नहीं भी करते हैं, कुछ भी कर सकते हैं बच्चे, ये उनकी पर्सनल चॉइस होती है। अब ये है कि लेकिन मोस्टली केसेस देखा गया है कि सर नीचे जाने के बाद बच्चे ऊपर नहीं करते हैं, क्योंकि पेट में उतना जगह नहीं होता है कि वो बार-बार अप एंड डाउन मूवमेंट करें। दूसरी बात करेंगे पेट का आकार कैसा दिखता है। पेट एक अंडाकार शेप में दिखता है। तस्वीर को देखिए, नीचे में नाभि के नीचे में पेट निकला हुआ दिखेगा, क्योंकि बच्चा नीचे सरक के जा पहुंचता है, जिस कारण से ये चीज़ें होती हैं। खाने पीने में आपको सब कुछ अच्छा लगेगा, नमकीन चीज़ें आपको ज़्यादा अच्छी लग सकती हैं, क्योंकि इस दौरान तक, अम, क्रेविंग्स मीठे चीज़ों की बहुत कम हो जाती है डिलीवरी से पहले तक। अब बात किया जाए कि कितने दिन बाद डिलीवरी होगी बच्चे का सर नीचे जाने के। अभी इसका आंसर तो मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि तीस वीक के बाद बच्चे सर नीचे करते हैं। अब किसी महिला की छत्तीस वीक पे डिलीवरी होती है, किसी की सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस, किसी की चालीस पे, तो ऐसे होता है। अब आप समझ लीजिए, अपना हिसाब किताब लगा लीजिए। लेकिन हाँ, ये चीज़ें गवर्नमेंट के तरफ से भी ये चीज़ें कही जाती है कि जब भी बच्चे का सर नीचे जाता है तो वो लोग नाइन्टी परसेंट या पचासी परसेंट कह सकते हैं कि वो लोग श्योरिटी ले लेता है आपके नॉर्मल डिलीवरी की।
अब ये चीज़ें भी कही जाती है, डिस्चार्ज के ऊपर चर्चा करें तो वो वाइट डिस्चार्ज आपको ज़्यादा आने की चांसेस होने लगती है। जब भी बच्चे का सर नीचे जाता है तो वो उस दौरान क्या करता है कि प्रेशर बहुत ज़्यादा लगाता है सर्विक्स पे, जिस कारण सर्विक्स धीरे धीरे खुलना स्टार्ट हो जाता है। और आप लोग को ऑलरेडी पता है कि सर्विक्स जब 10 सेंटीमीटर खुलता है तभी आपकी normaldelivery कराई जाती है। तो ये सारे प्रोसेस बच्चे के सर नीचे जाने के कारण होता है। आई थिंक गाइस सारे डाउट को क्लियर किया। कुछ पूछना है तो मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।